हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ignou mba admission के बारे में। तो अगर आप जनवरी 2024 सेशन में इग्नू से एमबीए में Admission लेने वाले हैं तो यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि एमबीए कौन कौन सी इग्नू पर एलिजिबल हैं, उनकी क्या क्या एलिजिबिलिटीज हैं और कैसे आपको उसके एडमिशन फॉर्म को फिल करना है, पूरा फर्स्ट से लेकर एंड तक क्या स्टेप रहने वाले हैं एंड उसके बाद आपकी क्या फीस यहाँ पर रहने वाली है ignou mba में Admission लेने के लिए, स्टडी मटेरियल के रिगार्डिंग एंड और भी जितनी आपकी क्वेरीज हैं वो साथ में मैं आपकी इस वीडियो में सॉल्व करने वाला हूं। तो ये मैं आपको इस चीज़ की गारंटी देता हूं कि अगर आपने इस वीडियो को डिटेल में वॉच कर लिया तो Admission लेने के लिए आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली और बाद की कई चीजें भी आपको क्लियर हो जाएंगी, आपको किसी और वीडियो पर जाना नहीं पड़ेगा। तो चलिए अभी ज्यादा टाइम ना लेते हुए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं, वहां से सभी चीजों को डिटेल में देखते हैं। उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, जिससे कि आपको ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाए, इग्नू अपडेट्स के, जॉब अपडेट्स के एंड कैरियर में कैसे ग्रो करना है उसकी आपको नोटिफिकेशन यहां पर मिलते रहे। तो चलिए अभी वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो देखिए दोस्तों अभी हम कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो यहां पर सबसे पहले आपको विजिट करना है इग्नू के ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि यहां पर है ignou dot A C dot in, ठीक है। तो इसका इंटरफेस आपको इस तरीके से दिखाई देगा। बाकी इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, वहां से आप डायरेक्टली भी इसको ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो अब उसके बाद आपको क्या करना है, यहां पर चले जाना है रजिस्टर ऑनलाइन में एंड यहां पर देखिए आपको Admission लेने के लिए टू ऑप्शंस मिल रहे हैं, डिस्टेंस मोड से एंड ऑनलाइन मोड से। मैं हर वीडियो में ये चीज को डिस्क्राइब करता हूं ताकि अगर आपका इनमें डिफरेंस का कोई डाउट है वो आपका क्लियर हो जाए, ठीक है। फिर से डिस्क्राइब करते हैं चलिए इस चीज को। तो देखिए open distance learning and online में क्या डिफरेंस होता है। ओपन डिस्टेंस लर्निंग क्या है, जैसे इग्नू से आज तक स्टडी होती है, मतलब कि आपको प्रिंटेड मटीरियल आपके घर पर भेजा जाता है, प्लस आपके देखिए एग्जाम्स के लिए सेंटर्स बनते हैं, आप खुद जाकर एग्जाम्स देकर आते हैं, कई आपको स्टडी सेंटर्स में यहाँ पर वीकेंड की क्लासेस मिलती हैं। तो ये सारी चीजें आपकी होती हैं ओडीएल मोड से, ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड से, ठीक है। एंड ऑनलाइन देखिए क्या होती है, ऑनलाइन लर्निंग में क्या होता है, आपको एक यहाँ पर ऑनलाइन मैनेजमेंट सिस्टम मिलता है, जिसमें क्या होता है कि आपको सारे लेक्चर्स ऑनलाइन मिलते हैं, आप डेली बेसिस पर लेक्चर्स लगा सकते हैं एंड आपके एग्जाम्स भी ऑनलाइन मोड से होते हैं। लेकिन अभी इग्नू ने इसको स्टार्ट किया है तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ आप ओडीएल मोड से जाकर अभी Admission ले सकते हैं, क्योंकि ऑनलाइन के लिए अभी इसका इतना ज्यादा प्रेफरेंस नहीं आ रही है, ठीक है। तो बाकी जैसे जैसे इग्नू इसको करता है तो आपको मैं सारे नोटिफिकेशन यहां पर दे दूंगा। तो अब देखिए दो तरीके से आप Admission ले सकते हैं। तो आपको यहाँ पर देखिए करना है अभी डिस्टेंस मोड पर क्लिक, मतलब कि वो आपके ऊपर है कि आप एनालाइज करके अगर ऑनलाइन में जाना चाहें तो आप उसकी एनालाइजिंग कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैं ओडीएल मोड ही प्रेफर कर रहा हूं। और देखिए जब आप Admission लेने वाले होते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में, तो यहाँ पर देखिए इग्नू पर, डीयूएसओएल पर वही स्टूडेंट्स आते हैं जो कहते हैं कि हमें साथ में वर्क करना है एंड साथ में अपनी स्टडी को करना चाहते हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए बिना किसी चीजों को कंपेयर किए हुए यहाँ पर Admission ले लेते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक और चीज इंटीग्रेट करके बताना चाहता हूं। देखिए इंडिया में ही 75 प्लस अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज हैं जहां से आप ऑनलाइन मोड से स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। और इग्नू पर तो आपको प्लेसमेंट की असिस्टेंस नहीं मिलती, लेकिन बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज हैं जहां से आपको प्लेसमेंट की असिस्टेंस मिलती है, ईएमआई में आप फीस को पे कर सकते हैं। एंड यहाँ पर अगर गाइड की बात करें, जैसे आपको इग्नू पर अगर आप मेल का रिप्लाई वगैरह देखेंगे नहीं आता है, वहां पर आपको रिप्लाई वगैरह भी आते हैं, ठीक है।
तो आप ये चीजें आप कंपेयर कर सकते हैं IGNOU के साथ उन यूनिवर्सिटी को। तो क्वेश्चन अराइज होता है कैसे कंपेयर करेंगे। देखिए उसका मैं आपको एक चीज बताता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट आप एक बार एडमिशन लेने से पहले वहां पर जाकर चीजों को चेक कीजिएगा, ठीक है। फिर मैं आपको एक फॉर्म बताता हूँ। तो देखिए आपको यहाँ पर विजिट करना है CollegeVidya.com पर, ठीक है। यहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यूनिवर्सिटी में कंपेयर करने की चीज मिलेगी और उसके बाद जितनी यूनिवर्सिटी में उनके आपको प्लेसमेंट की असिस्टेंस भी यहाँ पर मिलेगी CollegeVidya की ओर से। तो अभी देखिए हम एमबीए की बात करें तो अगर आपको ऑनलाइन एमबीए में जाना है तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद देखिए ये इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर फिर आप अपनी सारी डिटेल को फिल करने के बाद अपनी स्पेशलाइजेशन को फिल कर सकते हैं, ठीक है, कि कौन सी स्पेशलाइजेशन में आप जाने वाले हैं। देखिए कितनी स्पेशलाइजेशन यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। हम फाइनेंस मैनेजमेंट को सिलेक्ट कर लेते हैं। Then आपको फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटी पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए आपके सामने ये एट सिंपल क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो इनके बेसिस पर फिर आपको यूनिवर्सिटीज दिखाई जाएंगी। तो देखिए यहाँ पर हमारे सामने कितनी यूनिवर्सिटीज अभी आ चुकी हैं, उनकी फीस आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। तो यहाँ पर सारी यूनिवर्सिटी यूजीसी अप्रूव्ड भी है। तो कंपेयर करने के लिए आपको एड टू कंपेयर पर क्लिक करना है। Then आप देखिए यूनिवर्सिटीज को चूज कर सकते हैं जिनके बीच में आप चाहते हैं कि आपको कंपेयर करना है, ठीक है। तो जैसे आप कंपेयर now पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर टेन प्लस फैक्टर्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, जैसे कि आपकी किन किन कंपनीज में प्लेसमेंट हो सकती है एंड उसके बाद स्टूडेंट की क्या रेटिंग है इन यूनिवर्सिटी के लिए, क्या चॉइस है एंड ईएमआई पार्टनर आपको दिखाई जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये सारी चीजें आपको free of cost CollegeVidya provide कर रहा है, जिसका आप यूनिवर्सिटीज में कंपेयर कर सकते हैं एंड उसके बाद एडमिशन ले सकते हैं। देखिए छोटी से छोटी चीज को आप कंपेयर करके बाय करते हैं, लेकिन जब यूनिवर्सिटी की बात आती है तो आपको भी चुनना वही है जो सही हो, ठीक है। तो IGNOU के बीच में इन यूनिवर्सिटी के बीच में कंपेयर कीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाला हुआ है। एडमिशन अगर आप यहां से देखिए आपको डिसाइड बन जाता है कि हमें यहां से एडमिशन लेनी है किसी यूनिवर्सिटी में, सिंपली आपको यहां पर क्लिक करना है, ठीक है। और आपको यहां पर प्रोसीड टू यूनिवर्सिटी पर करेंगे, डायरेक्टली आपको रीडायरेक्ट कर देगा यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर और आपकी एडमिशन हो जाएगी डायरेक्टली यूनिवर्सिटी के पेज से। तो फ्री ऑफ कॉस्ट CollegeVidya आपको ये चीजें प्रोवाइड कर रहा है, तो इसे आप चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, ठीक है, क्लियर। तो अभी चलिए हम वापस आते हैं कि यहाँ पर मैं IGNOU के बारे में आपको बता रहा था। देखिए अब आपने कंपेयर कर लिया और अब मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे आपको IGNOU से एमबीए में एडमिशन लेनी है। तो सबसे पहले देखिए हम देखते हैं कि IGNOU पर कौन कौन सी स्पेशलाइजेशन वाली हमारी एमबीए अवेलेबल है, ठीक है। तो आपको सिंपली करना क्या है, जैसे मैंने आपको बताया, सबसे पहले आपको रजिस्टर ऑनलाइन पर जाकर आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ये इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपको प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पर जाना है, then आपको यहाँ पर सर्च फॉर प्रोग्राम्स में जाकर आपको यहाँ पर टाइप करना है मास्टर्स। जैसे आपने यहाँ पर ये टाइप कर लिया, उसके बाद देखिए हमें यहाँ पर मास्टर्स ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का यहाँ पर ढूंढना है। देखिए तो यहाँ पर देखिए यहाँ से हमारी स्टार्ट हो जाती है एमबीए की। तो एमबीए बैंकिंग एंड फाइनेंस आपका अवेलेबल है, एमबीए जो आपका जनरल है वो अवेलेबल है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में अवेलेबल है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में, मार्केटिंग मैनेजमेंट में, ऑपरेशंस मैनेजमेंट हो, तो इतने तरीके की आपकी एमबीए यहाँ पर है। तो अगर बात करें कि one two three four five and six, तो सिक्स तरीके की स्पेशलाइजेशन के साथ आपके यहाँ पर एमबीए मिल रही है, मतलब कि जिसमें एक सिंपल एमबीए है जो आपकी मैनेजमेंट स्टडीज होगी एंड फाइव आपको स्पेशलाइजेशन मिल रही है, वो आप यहाँ से मैंने आपको बोल के बता दी है, वीडियो को पॉज करके भी आप इनको देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप इनमें एडमिशन लेने वाले हैं तो अगर आप मान लीजिए आप चाहते हैं कि हमें बैंकिंग एंड फाइनेंस में एडमिशन लेनी है, तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं देखिए फिर आपके यहाँ पर इसको ड्यूरेशन बताई जाएगी, एलिजिबिलिटी आपको चीजें बताई जाएंगी। तो अगर देखिए यहाँ पर एलिजिबिलिटी की बात करें तो अगर आपने ग्रेजुएशन की हुई है थ्री ईयर्स की with at least fifty percent marks and forty five आपके तब एक्सेप्टेबल होंगे जब अगर आप रिजर्व्ड कैटेगरी से आते हैं, ठीक है। यहाँ पर मेंशन है आपको इस तरीके से एलिजिबिलिटी दिखाई दी जाएगी जिस भी एमबीए के प्रोग्राम में आप एडमिशन लेने वाले होंगे। एंड आगे अगर यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर की बात करें, यहाँ पर देखिए इसकी फीस दिखाई जा रही है 15,500 per semester for first, second and fourth semester and यहाँ पर थर्ड सेमेस्टर के लिए 17,500 फीस यहाँ पर आपको दिखाई जा रही है। एंड नीचे आपको प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर्स एंड कोर्स की सारी डिटेल दिखाई जा रही है एंड रीजनल स्टडी सेंटर की सारी डिटेल आपको यहाँ पर दिखाई जा रही है, ठीक है। तो अब आप जिस भी यहाँ पर एमबीए की स्पेशलाइजेशन के साथ यहाँ पर एडमिशन लेने वाले हैं, जैसे आप उसको देखेंगे प्रोग्राम इंफॉर्मेशन से जाकर तो आपको उसकी पूरी चीजें पता चल जाएंगी, एलिजिबिलिटी, फीस एंड सारा कुछ पता चल जाएगा। तो then उसके बाद आपको यहाँ पर आगे की चीजों को देखना है। यहाँ पर देखिए अब आपने देख लिया कि आपको किस एमबीए की स्पेशलाइजेशन के साथ जाना है, ठीक है। उसके बाद अब हम यहाँ पर इसके मेन पेज पर जाकर देखते हैं। देखिए यहाँ पर इसकी जो लास्ट डेट हमें दिखाई जा रही है वो है थर्टी फर्स्ट जनवरी 2024, मतलब कि last date for submission of application. इससे पहले पहले आपको यहाँ पर एडमिशन के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। एडमिशन के फॉर्म को फिल करना है थर्टी फर्स्ट जनवरी 2024 से। और यहाँ पर अगर एक्सटेंड की बात करें तो वो आगे डिपेंड करता है, लेकिन अभी के लिए यही इंफॉर्मेशन हमारे पास है। एंड अगर डॉक्यूमेंट्स की बात करें कि कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आपको चाहिए IGNOU में एडमिशन लेने के लिए एमबीए में, तो यहाँ पर देखिए मेंशन है कि सबसे पहले स्कैंड आपकी फोटोग्राफ चाहिए और उसके बाद स्कैंड आपके सिग्नेचर होने चाहिए, दोनों की यहाँ पर जो क्वालिटी है हंड्रेड के से नीचे होनी चाहिए, ठीक है। एंड उसके बाद scan copy of relevant education qualification, मतलब कि यहाँ पर जो आपके जैसे देखिए यहाँ पर ग्रेजुएशन डिमांडेड है तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, टेंथ का सर्टिफिकेट, ठीक है, ये आपके डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। एंड जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं इनको आपको ऐसा नहीं है कि आप इसकी जेरोक्स को स्कैन करके डाल दें, आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके डालना है। वो नीचे मेंशन भी है देखिए बोल्ड लेटर्स में, it is necessary to scan documents from originals, ठीक है। और यहाँ पर एक क्वेश्चन और अराइज होता है कि यहाँ पर कहेंगे कि सर हमारा यहाँ पर रिजल्ट नहीं आया है, क्या हम एडमिशन ले सकते हैं, हमारे यहाँ पर लास्ट सेमेस्टर भी कंप्लीट हुआ है और हमारे पास उसकी सिर्फ मार्कशीट है, तो पीछे किसी में कंपार्टमेंट है, हम एडमिशन ले सकते हैं। तो आप एडमिशन नहीं ले सकते हैं, टोटली क्लियर है। कौन एडमिशन ले सकता है? जिसकी देखिए डिग्री कंप्लीट हो चुकी है, रिजल्ट आ गया है, लेकिन उसकी अभी तक फाइनल डिग्री सर्टिफिकेट नहीं आया है, तो वो भी कैसे एडमिशन लेगा? वो अपने कॉलेज से प्रोविजनल सर्टिफिकेट ले सकता है कि उसने वहां से डिग्री को कंप्लीट कर लिया हुआ है, कोई भी बैकलॉग एंड सारी चीजें नहीं है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है। अगर आपकी ग्रेजुएशन हो चुकी है, अभी तक आपके पास ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट नहीं है, तो आप प्रोविजनल सर्टिफिकेट लेकर यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। कहाँ पर अपलोड करना है वो मैं आगे आपको बता दूंगा, ठीक है। ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। Then उसके बाद और डॉक्यूमेंट आपका चाहिए एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, अगर आप कहीं पर वर्क कर रहे हैं तो वो आप साथ में अटैच कर सकते हैं। Then उसके बाद scan copy of category certificate, अगर आप S C S T O B C category से हैं और आप स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इसको भी अटैच साथ में कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आपको डिटेल क्लियर हो गई होगी। और अगर फीस की बात करें कि किस मोड से आप पे कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर मेंशन है credit card, debit card and net banking के थ्रू आप अपनी फीस को यहाँ पर पे कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ तक आपको सारी चीजें क्लियर हो गई हैं, तो अब चलिए बात करते हैं कैसे एडमिशन फॉर्म को फिल करना है रजिस्ट्रेशन करने के बाद। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पर देखिए click here for new registration पर क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पर आप सबसे पहले अपना एक यूजर नेम एंड पासवर्ड बनाने वाले हैं, जिसे आप IGNOU की आईडी भी कह सकते हैं, जिसके थ्रू फिर आप सारे एडमिशन फॉर्म को फिल करेंगे और जिसके थ्रू आप उसको ट्रैक कर पाएंगे कि आपकी एडमिशन कंफर्म हुई है या फिर नहीं हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यूजर नेम बनाना है। यूजर नेम कोई यूनिक सा रखना है, जैसे मेरा नाम कपिल है, आप रख सकते हैं कपिल थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे ही, या फिर आपका जो भी नेम है, बल्कि जो यूजर नेम पहले यहाँ पर एग्जिस्ट ना करता हो, ठीक है, ऐसा आपको कोई यूनिक सा बना लेना है एंड स्मॉल लेटर में ही आपको यहाँ पर लिखना है। एंड उसके बाद अपना यहाँ पर full name as per educational documents यहाँ पर लिखा हुआ है। बाद में आपको नहीं कहना कि ये तो मैंने वैसे रजिस्टर किया था, आपको जो आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स पर फुल नेम आपका चल रहा है वो यहाँ पर सही तरीके से फिल करना है। एंड यहाँ पर देखिए कुछ और इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है कि जो आप अपना mobile number and email ID यहाँ पर रजिस्टर के टाइम पर डाल रहे हैं वो आपकी एक्टिव होनी चाहिए, क्योंकि उसी के थ्रू आपसे कॉन्टैक्ट करेगा IGNOU, आपको फर्दर सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। क्लियर यहाँ तक? और देखिए आगे आपको यहाँ पर ईमेल एड्रेस डालना है, फिर आपको अपना एक पासवर्ड बनाना है, मोबाइल नंबर डालना है, री एंटर करना है, कैप्चा डालने के बाद रजिस्टर कर देना है। तो आपका यूजर नेम एंड पासवर्ड यहाँ पर एक बन जाएगा। फिर उसको आपको क्या करना है, यहाँ पर जाकर फिर से होम पर जाना है और यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम एंड पासवर्ड डालने के बाद, कैप्चा डालने के बाद लॉगिन करना है। फिर आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा जहां से हमें एडमिशन फॉर्म को स्टार्ट करना है। तो चलिए मैं लॉगिन करके आपको वो दिखाता हूं। तो देखिए लॉगिन करने के बाद हमें यहाँ से सारे एडमिशन फॉर्म को फिल करना है, ठीक है। यहाँ पर आपके सामने एट टैब्स हैं, इनको आपको कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर आपकी एडमिशन के लिए फॉर्म सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए पर्सनल, फिर है प्रोग्राम, फिर है qualification, course, correspondence details, upload, preview and fees, ठीक है। तो चलिए इनको स्टार्ट करते हैं कि कैसे फिल करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल होगी, जैसे कि आपका नेम, मदर्स नेम, उसके बाद फादर्स नेम, आपकी कैटेगरी कौन सी है, ठीक है। और उसके बाद आपका जेंडर क्या है, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, सिटीजन, आपकी कंट्री कौन सी है, ठीक है, और सारी चीजें, मैरिटल स्टेटस हो गया, आप अगर पर्सन विद डिसेबिलिटी है यहाँ पर यस करना है, नहीं तो नो। Then उसके बाद आपका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, ये आपकी सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन ही यहाँ पर रहने वाली है। तो इसको आपको अपने अकॉर्डिंग ही फिल करना है, क्योंकि आपकी पर्सनल डिटेल आपको ही पता है, तो ये आप खुद फिल कर सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर सिंपली डेमो लिखा हुआ है। Then आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे उसके बाद देखिए आपको फिर से ये प्रीव्यू करवाया जाएगा। तो प्रीव्यू में क्या होगा कि आपको एक बार चेक करनी है चीजें कि जो आपने यहाँ पर इंफॉर्मेशन फिल की है वो बिल्कुल एक्यूरेट एंड करेक्ट है, ठीक है। अगर तो करेक्ट है then आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है, नहीं तो आपको एडिट पर क्लिक करके इसको एडिट आप कर सकते हैं, ठीक है। Then देखिए अभी हमें करेक्ट है तो हमने नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया। फिर आपके सामने सेकंड ऑप्शन आएगा देखिए प्रोग्राम का। तो यहाँ पर अब आपको प्रोग्राम टाइप को चूज करना है। देखिए यहाँ पर मैंने पहले से फिल किया हुआ है, लेकिन फिल कैसे करना है, देखिए आपको यहाँ से चूज करना है मास्टर्स। Then उसके बाद मोड ऑफ स्टडी आपका ओडीएल है, यहाँ से आपको मास्टर्स ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन जिसमें आप एडमिशन लेने वाले हैं, हम यहाँ पर बैंकिंग एंड फाइनेंस में लेने वाले थे तो मैंने इसको सिलेक्ट किया हुआ है। Then उसके बाद आपको अपना रीजन कोड सिलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद आपका प्रोग्राम स्टडी सेंटर जो भी आपका यहाँ पर बन रहा है उसको सिलेक्ट करना है आपके नियर बाय। Then उसके बाद आपको अपना मीडियम कौन से मीडियम है, इंग्लिश मीडियम है। एंड यहाँ पर are you already student of IGNOU for other program, क्या आप IGNOU से किसी और प्रोग्राम के लिए आपने एडमिशन ली हुई है, तो आपको यस करना, नहीं तो नो करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट पर कर देना है क्लिक, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। फिर से आपको प्रीव्यू करा जाएगा, सब कुछ ठीक है, then आपको नेक्स्ट पर कर देना है क्लिक, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए उसके बाद हमारे सामने आता है ऑप्शन क्वालिफिकेशन का। तो यहाँ पर देखिए आपको रिलेवेंट क्वालिफिकेशन मांगी जाएगी, मतलब कि यहाँ पर हमारी थ्री ईयर की बैचलर डिग्री विद 50% मार्क्स मांगी गई थी, तो उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। Then आपको यहाँ पर दो सब्जेक्ट्स मेनली चूज करने हैं, जो देखिए मैंने यहाँ पर हिंदी एंड इंग्लिश को चूज किया हुआ है। एंड ईयर ऑफ पासिंग, आपने कब ग्रेजुएशन कंप्लीट की थी, आपकी क्या डिवीजन थी, उसके बाद आपकी कितनी परसेंटेज आई थी, then आपका बोर्ड कोड क्या था, ठीक है। इन्हें चूज करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको जो नीचे ये तीनों ऑप्शन दिखाई जा रहे हैं। अब एक चीज और है कि यहाँ पर जितने भी आप टैब्स को फिल कर रहे हैं, जहां पर आपको स्टार का ऑप्शन है वो मैंडेटरी है, उसको आपको फिल करना ही पड़ेगा। जहां पर स्टार नहीं है, ठीक है, वो आपका ऑप्शनल है, ठीक है, उसे आप यहाँ पर छोड़ भी सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन जिस पर रेड या स्टार बना हुआ है उसके बिना आप आगे वाली टैब पर नहीं जा पाएंगे, ठीक है। यहाँ तक चीज क्लियर। अब इन्हें हम स्किप भी कर सकते हैं, हमें सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देखिए हर एक टैब के बाद आपके यहाँ पर प्रीव्यू जरूर कराया जा रहा है ताकि आप कोई गलती ना करें, क्योंकि अगर आप कोई भी मिस्टेक कर देते हैं, देखिए बहुत सारे फिर कैंडिडेट्स कमेंट करते हैं सर हमसे हमारा नेम गलत हो गया, फादर्स नेम गलत हो गया, मदर्स नेम गलत हो गया, डेट ऑफ बर्थ गलत हो गई। तो देखिए बहुत बार ऐसा होता है कि यहाँ पर कई करेक्शन के लिए फिर आपको रीजनल सेंटर भी जाना पड़ सकता है, तो उसका ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस होता है। तो पहले आपको कोशिश करनी है कि जो आप फिल कर रहे हैं फॉर्म उसमें आपकी कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है, क्लियर। तो आगे देखिए यहाँ पर फिर हमारा कोर्स सिलेक्शन, यहाँ पर आगे बात, तो कई प्रोग्राम्स में यहाँ पर आपको प्रिंटेड फॉर्म में स्टडी मटेरियल का एंड डिजिटल फॉर्म में स्टडी मटेरियल का ऑप्शन आता है, ठीक है। लेकिन जिसमें नहीं आ रहा है उसका मतलब यही है कि डिजिटल फॉर्म में इसका स्टडी मटेरियल आपको नहीं मिलने वाला है, आपको इसका प्रिंटेड फॉर्म में ही मिलेगा, तो ये आपको कंफ्यूज नहीं रहना है, ठीक है। बाकी जो अदर प्रोग्राम्स हैं उसमें क्या होता है कि अगर आप डिजिटली ले लेते हैं तो आपका फिफ्टीन परसेंट का फीस में से डिस्काउंट लग जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ नहीं शो कर रहा है तो कंफ्यूजन में नहीं रहना है, ठीक है। यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली सब्जेक्ट्स आपके दिखाए जाएंगे, then आपको आगे सबमिट पर कर देना है क्लिक, ठीक है। Then आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर फिर आगे कॉरेस्पॉन्डेंस डिटेल, मतलब कि आपको अपना एड्रेस यहाँ पर फिल करना है। तो जो आप अपना एड्रेस यहाँ पर फिल करने वाले हैं वो आपका वो एड्रेस होना चाहिए, देखिए जो आपके डॉक्यूमेंट्स पर आपका चलेगा एंड जिस एड्रेस पर आपको स्टडी मटेरियल भी भेजा जाएगा, ठीक है। तो इसको आपको बिल्कुल एक्यूरेट एंड करेक्ट एड्रेस अपना फिल करना है। देखिए मैंने यहाँ पर सिंपली डेमो लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर जैसे आप एड्रेस डालेंगे, अपना पिन कोड डालेंगे, उसके बाद आपको अपना पोस्ट ऑफिस चूज करना है, then आपको सबमिट पर कर देना है क्लिक, ठीक है। इसका भी प्रीव्यू करवाया जा रहा है, सब कुछ ठीक है, then next पर कर दीजिए क्लिक, ठीक है। अब ऑप्शन आता है यहाँ पर अपलोड का। तो डॉक्यूमेंट्स कौन से अपलोड करने हैं मैंने आपको पहले बताए हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए आपको फोटो अपलोड करनी है, सिग्नेचर करना है, मार्कशीट ऑफ ग्रेजुएशन, और यहाँ पर देखिए मार्कशीट तो आपकी होगी, आपको मिल जाएगी, और डिग्री और प्रोविजनल सर्टिफिकेट ऑफ ग्रेजुएशन यहाँ पर मेंशन है ना, या तो डिग्री अपलोड कीजिए या फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट ऑफ ग्रेजुएशन, अगर आपकी डिग्री अब तक नहीं आई है वो कॉलेज से आप प्रोविजनल सर्टिफिकेट ले सकते हैं, ठीक है, क्लियर। Then उसके बाद कैटेगरी सर्टिफिकेट, अदर्स में आप अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट या फिर कोई और सर्टिफिकेट लगाना चाहें वो भी आप साथ में लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स को कर देना है अपलोड। अब यहाँ तक जब आप सारी चीज़ों को करेक्टली जैसे मैंने आपको समझाया है आप फिल कर देंगे, तो then यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप है प्रीव्यू की। तो प्रीव्यू में क्या होगा, आपको एक पूरा फॉर्म दिखाया जाएगा जिसमें आपकी इमेज लगी होगी, सिग्नेचर होगा, पूरी डिटेल्स होंगी, ठीक है। तो उनको आपको विद ड्यू एंड केयर अच्छे तरीके से चेक करना है, क्योंकि वो आपके पास फाइनल अब ऑप्शन है सारी चीज़ों को चेक करने के लिए, ठीक है। तो जैसे आपने उसे वेरीफाई कर लिया, बार बार दो तीन बार चेक कर लिया, फिर आपको सबमिट करके देन फीस को पे करना है। फीस आपकी यहाँ पर देखिए net banking, credit card, debit card के थ्रू आप पे कर पाएंगे। तो यहाँ पर उससे पहले आपको पूरा प्रीव्यू को ध्यान से करके, ठीक है, नहीं तो अगर कुछ गलत हो तो प्रीवियस पर जाकर एडिट करना है, नहीं तो अगर सब कुछ डन है देन आपको सबमिट करके फिर ही फीस को पे करना है। तो जैसे आपकी फीस पे हो जाती है उसके बाद आपको मेल पर वेट करना है कि आपकी एडमिशन कब कंफर्म होती है, कब आपको उसकी मेल आती है। कई स्टूडेंट्स की तो देखिए जल्दी हो जाती है, कईयों को दो तीन महीने चार महीने भी लग जाते हैं, ठीक है। ये कुछ ड्रॉबैक्स हैं IGNOU के फर्स्ट स्टेप पर ही एडमिशन कंफर्मेशन को लेकर ही, ठीक है। तो इस तरीके से आपका सारा IGNOU MBA का प्रोसेस रहने वाला है। बाकी मैंने आपको बताया ही है कि अगर आप सोच रहे हैं अभी IGNOU या फिर DUSOL से एडमिशन लेने के लिए, तो आपके पास और भी ऑप्शंस हैं जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया CollegeVidya के थ्रू, ठीक है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक बार वहां से जाकर भी आप चेक कर सकते हैं, वहां से काउंसलर से आप सजेशंस ले सकते हैं, ठीक है, एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं, तो वहां से भी आपको हेल्प मिल जाएगी। तो बाकी इसका ये सारा MBA का फॉर्म रहने वाला है। तो होप सो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक कर लेना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना, जिससे कि आने वाले टाइम में भी आपको ऐसी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाए। तो सब चलिए जल्दी मिलेंगे ऐसी और भी अच्छी अच्छी और वैल्यूएबल वीडियोस के साथ। तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा।